आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, we are given a question here for some a comma b comma c belongs to n. Let fx is equals to ax minus 3, okay, and gx is equals to x to the power b plus c where x belongs to R, and if fog inverse x is equals to x minus 7 divided by 2 and whole power is 1 by 3, then f fog of AC plus gof of B is equal to. तो देखो यहाँ पे अपन क्या कह सकते हैं बच्चों, देखो यहाँ पे जो क्या दे रखा अपन को कि y is equals to है अपना ये y is equals to f of gx, okay, f of gx, ठीक है, is equal to ये कि अगर मैं f of gx निकालना, देखो fog दे रखा है तो fog का मतलब क्या होता है, होता है f of gx तो अल्टीमेटली लेट से y है वो क्या है f of gx है, तो f मतलब ax minus three है, तो x की जगह पर gx पुट करना, तो देखो a टाइम्स x की जगह पर gx पुट करेंगे जो कि x है x to the power b plus c, okay, and then minus three. ये कितना है अपना, ये क्या आ गया अपना एक तरह से f ऑफ जी एक्स आ गया, ठीक है। तो यहाँ से अपन क्या निकाल सकते हैं, अब पहले अपन इसको लिख सकते हैं ये y के इक्वल है, तो देखो y plus three, okay, y plus three divided by a, तो इसकी वैल्यू आ जाती है x plus x to the power b plus c के इक्वलेंट, ठीक है। तो ये कितना आता है y plus three divided by a and minus c is equals to x to the power b. Okay students, तो देखो y plus three minus a c और can be said as c a divided by a, और इसकी होल पावर कितनी जाती है फिर 1 divided by b is equal to x, okay. अब अपन क्या कह सकते थे, ये इसको थ्री माइनस सी को ब्रैकेट में लिख लेते हैं। आगे देखते हैं अपन को अल्टीमेटली ये x क्या है, अब x को लिख सकता हूँ मैं f ऑफ जी एक्स का इनवर्स, क्योंकि x क्या था y था, है ना, सॉरी x क्या था y इनवर्स ही था एक तरह से ये, ठीक है। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ बच्चों, देखो यहाँ पे मैं इसको लिख सकता हूँ x की, आ, पहले इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि f ऑफ जी एक्स, ठीक है, और इस पूरी टर्म का इनवर्स इज इक्वल्स टू, अब y की जगह पर x ही तो पुट करना है, तो x plus three minus c a and divided by a और उसकी होल पावर कितनी है 1 डिवाइडेड बाई बी, ठीक है। तो देखो ये कितना था x माइनस, अब देखो थ्री माइनस सी है बच्चों, तो अपन के पास क्या क्या कह सकते हैं अपन यहाँ से वो वो अपन को क्या दे रखा है, x minus seven divided by two और उसकी whole power one by three. तो मैं इसको किसके इक्वलेंट कर सकता हूँ, यहाँ से देखते पहले अपन देखो ये मैंने कर दिया किसके इक्वलेंट, जो अपन को गिवन है x minus seven divided by two और उसकी whole power one by three के इक्वलेंट। तो यहाँ से अगर अपन कंपेयर करते हैं तो देखो पहली बात तो ए की वैल्यू तो आती है टू, बी की वैल्यू कितनी आती है थ्री आती है, और सी की वैल्यू किस तरह से निकलेगी कि देखो three minus c a is equals to minus seven है, ठीक है, three minus c a is equals to minus seven, तो three minus c times of a की जगह टू आएगा is equals to minus seven, तो यहाँ पर इसको ले आते हैं थ्री प्लस सेवन मतलब ten is equals to two c, तो सी की वैल्यू आ गई फाइव, ठीक है। तो ये आ गया इस तरह से ए बी सी की वैल्यू आ गई। अब अपन क्या निकाल सकते हैं, जी एक्स है, तो जी एक्स क्या था अपना, ये देखते हैं अपन x to the power b plus c, तो ये कितना आ गया x to the power b की जगह कितना आएगा थ्री प्लस फाइव, ओके। और f(x कितना आ जाता है बच्चों, f(x क्या था अपना, ये देखते हैं ए एक्स माइनस थ्री था, तो ए की वैल्यू टू है तो two x minus three. Now अपन से क्या पूछा, f O g of a c plus g O f of b, we can check again, f O g of a c plus g O f of b, okay. तो देखो f O g of a c, तो ए की वैल्यू कितनी थी यहाँ पर टू थी और सी की वैल्यू फाइव थी, तो टू फाइव जा ten plus g O f of b की वैल्यू कितनी निकाली है अभी अभी अपन ने थ्री निकाली है, ठीक है, तो g of g O f of three. तो अब यहाँ से मैं क्या निकाल सकता हूँ, देखो एफ ऑफ ये कितना है जी टेन है, एफ ऑफ जी टेन ही तो है, प्लस ये कितना है जी ऑफ एफ थ्री, ये कुछ इस तरह से है। तो पहले अल्टीमेटली क्या निकालना है अपन को, एफ ऑफ, तो देखो जी टेन कितना हो जाएगा बच्चों, जी एक्स कितना अपना एक्स क्यूब प्लस फाइव है, तो x equal to ten put करेंगे तो देखो टेन का क्यूब कितना होता है वन थाउजेंड होता है अपना, तो वन थाउजेंड प्लस फाइव मतलब one thousand five plus g of f three कितना होता है, यहाँ से टू थ्री जा सिक्स, फिर माइनस थ्री मतलब थ्री, तो f of one thousand five plus g of three, ठीक है। तो देखो f of one thousand five, अब f(x कितना है टू एक्स माइनस थ्री है, तो देखो two times of one thousand minus five minus three plus g three है ना, तो जी थ्री किस तरह से निकलेगा, एक्स क्यूब प्लस फाइव है तो थ्री का क्यूब, यहाँ लिखते हैं अपन क्या थ्री का क्यूब प्लस फाइव, ठीक है। तो देखो ये कितना आता है बच्चों two thousand ten minus three plus twenty seven plus five, तो यहाँ से देखो टू थाउजेंड टेन और ट्वेंटी सेवन मतलब टू थाउजेंड थर्टी सेवन और टू थाउजेंड थर्टी सेवन है plus five two thousand forty two minus three मतलब two thousand thirty nine. So we can say that hence value is 2039 and this is gonna be our final answer of this question. That's all. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।